हेलो, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। I hope कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन Child Development Part 2। आप सभी फर्स्ट पार्ट भी ज़रूर देखिएगा ताकि आपको बेहतर तरीके से चीज़ें समझ में आए। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे stages of development, heredity and environment and issue related to development. तो स्टार्ट करते हैं stages of development. Child development की पांच स्टेजेस हैं। पहली आती है प्री नेटल स्टेज, सेकंड है इन्फेंसी, थर्ड है अर्ली चाइल्डहुड, मिडल या लेट चाइल्डहुड और फिफ्थ है एडोलेसेंस। तो वन बाय वन इनको देखते हैं। तो सबसे पहले आता है प्री नेटल स्टेज, मतलब नाइन मंथ, जब बच्चा गर्भ में होता है नौ महीने तक का, ये वो वाला समय है, ठीक है। इस स्टेज को गर्भावस्था भी कहते हैं। कंसीव करने से लेकर बर्थ होने तक का जो समय होता है उसको कहते हैं प्री नेटल स्टेज, मतलब conception to birth. Development start हो जाता है प्री नेटल स्टेज से। इस स्टेज में बच्चे की फिजिकल ग्रोथ की स्पीड सबसे ज़्यादा होती है और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बच्चे की फिजिकल ग्रोथ सबसे ज़्यादा कौन सी स्टेज में होती है, तो वो आएगा प्री नेटल स्टेज। दो मंथ की प्रेगनेंसी में बच्चा राजमा के समान होता है, लेकिन बच्चे का जन्म होता है तो उसका वेट एंड हाइट में बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट मिलता है। तो ये सबसे ज़्यादा इसी स्टेज में होता है फिजिकल ग्रोथ के डेवलपमेंट, ठीक है। पूरी हमारी पूरी ज़िंदगी में, हमारे पूरे जीवन में कभी भी इतना ज़्यादा इंक्रीमेंट नहीं होता फिजिकल ग्रोथ का जितना कि नाइन्थ मंथ की प्रेगनेंसी में होता है। बच्चे के तीनों डेवलपमेंट हो रहे होते हैं, कॉग्निटिव भी, फिजिकल भी और सोशो इमोशनल भी, लेकिन सबसे ज़्यादा जो स्पीड होती है वो होती है फिजिकल ग्रोथ की, ठीक है, प्री नेटल स्टेज में। जो इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो देखते हैं। सबसे पहला है विकास जो है वो प्री नेटल स्टेज से स्टार्ट हो जाता है। सेकंड है टाइम जो होता है इसका वो है कंसेप्शन टू बर्थ। और थर्ड जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो है फिजिकल ग्रोथ की स्पीड सबसे ज़्यादा होती है इस स्टेज में। तो ये है हमारा प्री नेटल स्टेज जिसका टाइम पीरियड होता है नाइन मंथ का, जब बच्चा गर्भ में होता है। नेक्स्ट स्टेज आती है इन्फेंसी। इसका टाइम लिमिट होता है बर्थ से दो साल तक। इस स्टेज को टॉय एज और इमिटेटिव एज भी कहते हैं, मतलब बच्चा यहाँ खिलौनों से खेलना और दूसरों की नकल करके चीज़ों को सीखता है। पियाजे ने इसी स्टेज को सेंसरी मोटर स्टेज कहा था, अगर आपको याद है तो। यहाँ बच्चा अपनी पांचों सेंसेस के थ्रू चीज़ों को समझने की कोशिश करता है।
इन्फेंसी में तीनों डेवलपमेंट हो रहे होते हैं, कॉग्निटिव भी, सोशो इमोशनल भी और फिजिकल भी, लेकिन एक नॉर्मल स्पीड से। यहाँ पर क्या होता है, भाषाई विकास की शुरुआत हो जाती है, बच्चों का लैंग्वेज डेवलपमेंट का बिगनिंग हो जाता है। सोशो इमोशनल डेवलपमेंट की भी शुरुआत हो जाती है इस स्टेज से। यहाँ पे प्राइमरी एजेंसी जो है सोशलाइजेशन का, समाजीकरण का जो प्राइमरी एजेंसी है वो है होम, मतलब घर। बच्चे का जो समाजीकरण की शुरुआत होती है वो उसके घर से होती है और दो एजेंट्स के थ्रू होती है, वो है पेरेंट्स और सिबलिंग। तो ये था इन्फेंसी। इन्फेंसी का जो टाइम पीरियड है वो बर्थ से दो साल तक का है और यहाँ पे तीनों डेवलपमेंट हो रहे होते हैं लेकिन अपनी नॉर्मल स्पीड से, और यहाँ पर बच्चा सेंसेस के थ्रू चीज़ों को सीखता है। तो ये एक इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे। नेक्स्ट स्टेज आती है अर्ली चाइल्डहुड, मतलब दो से छः साल तक का बच्चा। इस स्टेज को प्री स्कूल ईयर स्टेज भी कहते हैं। बच्चा यहाँ पर प्री स्कूल्स में जाना शुरू कर देता है, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अपने दोस्तों के साथ बिताता है बच्चा इस स्टेज में। यहाँ पर बच्चा अपने ग्रुप का एक्टिव मेंबर होता है। इस स्टेज में स्कूल प्राइमरी एजेंसी होता है समाजीकरण का और एजेंट होते हैं टीचर और पीयर्स, क्योंकि बच्चे स्कूल में इन्हीं के साथ ज़्यादा अपना टाइम स्पेंड करते हैं। Mildred Parten ने इसी स्टेज को प्ले एज भी कहा है। यहाँ वो अपने दोस्तों और टॉयज़ के साथ खेलते हैं। सबसे ज़्यादा लैंग्वेज डेवलपमेंट होता है इस स्टेज में, चॉम्स्की ने कहा है। इस स्टेज को समाजीकरण की अवस्था भी कहा जाता है। यहाँ पर बच्चा सबसे ज़्यादा इंटरेक्ट करता है अपने समाज से, सोसाइटी के अकॉर्डिंग कार्य करता है इस स्टेज में। यहाँ पर बच्चे का सोशो इमोशनल डेवलपमेंट सबसे ज़्यादा होता है। इस स्टेज में बच्चा सेम जेंडर में रहना पसंद करता है। इस स्टेज को प्री गैंग एज भी कहते हैं। जो चाइल्डहुड है वो पूरा ही गैंग एज है, लेकिन स्टार्टिंग जो हो जाती है वो अर्ली चाइल्डहुड से होती है। इस स्टेज में बच्चा हर किसी को अपना फ्रेंड मानता है, मतलब यहाँ पे बच्चों के परमानेंट फ्रेंड्स नहीं होते, टेम्परेरी फ्रेंड्स होते हैं। तो इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। इस स्टेज को सोशलाइजेशन भी कहा जाता है, प्री गैंग एज भी कहते हैं और सोशो इमोशनल डेवलपमेंट सबसे ज़्यादा होता है इस स्टेज में। तो ये थे इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। नेक्स्ट आता है मिडल या लेट चाइल्डहुड। इसका जो टाइम पीरियड है वो है छः से ग्यारह साल। इस स्टेज को एलिमेंट्री स्कूल ईयर भी कहा जाता है। तीनों डेवलपमेंट हो रहे होते हैं, सोशो इमोशनल भी, कॉग्निटिव भी, फिजिकल भी, लेकिन एक नॉर्मल स्पीड में, कोई ज़्यादा तो कोई कम। फिजिकल ग्रोथ सबसे कम होता है इस स्टेज में। गैंग एज भी कहते हैं इस स्टेज को और प्री गैंग एज कहते हैं अर्ली चाइल्डहुड को। इस स्टेज के बच्चे परमानेंट फ्रेंड्स बनाते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा मिडल या लेट चाइल्डहुड।
नेक्स्ट स्टेज आती है अडोलेसेंस, सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेज है ये, और इसका जो टाइम पीरियड है वो है 11 से 18 साल। ये ब्रिज है चाइल्डहुड और अडल्टहुड के बीच में। इस स्टेज को प्रॉब्लम और स्ट्रेस स्टेज भी कहते हैं। इस स्टेज में बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं अपने दोस्तों के साथ, घर से बाहर रहना पसंद करते हैं, अपोजिट जेंडर को पसंद करते हैं। यहाँ तीनों की स्पीड सबसे ज़्यादा होती है, फिजिकल और बायोलॉजिकल की, कॉग्निटिव की और सोशियो इमोशनल की। जी स्टैनली ने इस स्टेज को आंधी तूफान की अवस्था भी कहा है। आवाज़ बदलती है बच्चों की इस स्टेज में, हार्मोनल चेंजेस होते हैं इस स्टेज में, थिंकिंग डेवलप होती है, पेरेंट्स के ऑर्डर को नहीं मानते हैं। इस स्टेज में बच्चा अगर बिगड़ गया तो सुधरना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। पेरेंट्स के ऑर्डर को भी नहीं मानते हैं। पीयर्स का सबसे ज़्यादा रोल होता है इस स्टेज में। तभी कहते हैं कि संगत का असर पड़ गया। अगर कोई बच्चा बिगड़ जाता है तो हम कहते हैं ना संगति का असर है, तो क्या पीयर्स का सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल होता है इस स्टेज में। दोस्तों की बातों को ज़्यादा मानते हैं इस स्टेज में बच्चे। फिजिकल डेवलपमेंट जो है वो हमारा दो स्टेजेस में सबसे ज़्यादा होता है, एक होता है प्री नेटल स्टेज में और दूसरा होता है अडोलेसेंस में। सोशो इमोशनल डेवलपमेंट भी हमारा दो स्टेजेस में सबसे ज़्यादा होता है, पहला है अर्ली चाइल्डहुड में और दूसरा है अडोलेसेंस में। और कॉग्निटिव डेवलपमेंट हमारा जो है वो अडोलेसेंस में सबसे ज़्यादा होता है, इसकी स्पीड सबसे ज़्यादा होती है। नेक्स्ट आता है हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट, कि डेवलपमेंट पर इन दोनों का प्रभाव किस तरीके से पड़ता है, ये किस तरीके से इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे डेवलपमेंट में, तो ये देखेंगे। बच्चे के डेवलपमेंट में हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट दोनों का असर पड़ता है, किसी का ज़्यादा तो किसी का कम। हेरिडिटी होता है जो बाय जीन हमें अपनी फैमिली से मिला है, अपने पूर्वजों से मिला है, जैसे स्किन का कलर, आई का कलर, हेयर, हाइट एटसेट्रा, ये स्थिर होते हैं। इन्वायरमेंट होता है जो चीज़ हेरिडिटी नहीं है वो सब इन्वायरमेंट है, जैसे आप कहाँ रहते हैं, आपका स्कूल क्या है, न्यूट्रिशन कैसे है, ये सब चीज़ें इन्वायरमेंट में आती है और इन्वायरमेंट जो है वो हमेशा चेंज होता है। हेरिडिटी और इन्वायरमेंट दोनों की वजह से हमारा डेवलपमेंट होता है, किसी एक से नहीं होता, दोनों दोनों एक दूसरे पर निर्भर हैं। Development is the result of interaction between environment and heredity. तो ये था हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट कि हमारे विकास में इन दोनों का प्रभाव हमारे ऊपर पड़ता है और दोनों ही जो है वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे विकास में, हमारे डेवलपमेंट में। नेक्स्ट आता है इश्यूज रिलेटेड टू डेवलपमेंट। तो हमारे पास तीन इश्यूज हैं। फर्स्ट आता है कॉन्टिन्यूटी वर्सेस डिसकॉन्टिन्यूटी। इसका मतलब है कि हमारा डेवलपमेंट जो है वो कॉन्टिन्यूस होता है या नहीं। तो हमारा डेवलपमेंट कॉन्टिन्यूस होता है, ये लगातार चलने वाली प्रक्रिया है और ये जो इशू है ये सॉल्व हो चुका है कि डेवलपमेंट जो है एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है। विकास की स्पीड जो है वो कम ज़्यादा हो सकती है लेकिन ये हमेशा चलती रहती है। तो ये हमारा जो इशू है ये सॉल्व हो गया है। तो जो डेवलपमेंट है वो एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है। नेक्स्ट इशू है early experience versus later experience. पुराने अनुभव नए से जुड़ जाते हैं तब हमारा डेवलपमेंट होता है, लेकिन कुछ साइकोलॉजिस्ट कहते हैं कि अर्ली एक्सपीरियंस हमारा डेवलपमेंट होता है और कुछ कहते हैं कि लेटर से हमारा डेवलपमेंट होता है। रियलिटी में दोनों ही इम्पॉर्टेंट है, जैसे हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट हमारा दोनों की वजह से डेवलपमेंट होता है। पुराने अनुभव भी हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, जब पुराने अनुभव नए अनुभव से जुड़ जाते हैं तो हमारा डेवलपमेंट होता है। तो इसमें हमें दोनों पे टिक करना है, किसी एक में नहीं। अगर ये क्वेश्चन आता है कि हमारा डेवलपमेंट अर्ली एक्सपीरियंस से होता है या लेटर एक्सपीरियंस या दोनों, तो हमें दोनों पे लगाना है कि अर्ली एक्सपीरियंस से भी हमारा डेवलपमेंट होता है और लेटर एक्सपीरियंस से भी हमारा डेवलपमेंट होता है। तो ये था हमारा early experience versus later experience. Next आता है हमारा नेचर वर्सेस नर्चर। नेचर कहते हैं हेरिडिटी को एंड नर्चर होता है एनवायरनमेंट। कुछ साइकोलॉजिस्ट मानते हैं कि नेचर ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे डेवलपमेंट में और कुछ मानते हैं कि नर्चर ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे डेवलपमेंट में, लेकिन रियलिटी में दोनों ही इंपॉर्टेंट है, तो हमें दोनों पर ही टिक लगाना है। किसी एक की वजह से हमारा डेवलपमेंट नहीं होता, हमारा दोनों की वजह से डेवलपमेंट होता है। और ये क्वेश्चंस बहुत बार, हर बार ही CTET में पूछा गया है। तो अब की बार भी जो CTET हुआ था उसमें भी ये क्वेश्चन आया हुआ था। तो हमारा जो डेवलपमेंट है ये दोनों की वजह से होता है, नेचर और नर्चर, हमें दोनों पर ही टिक करना है। तो ये था हमारा चाइल्ड डेवलपमेंट का सेकंड पार्ट। थर्ड पार्ट में हम करेंगे प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट।
अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Okay, bye bye, take care.